वीवर्स एक ऐसी आत्माओं की सोसाइटी जो सभी मरे हुए लोगों की बुरी आत्माओं को पकड़ने का काम करती थी। उस सोसाइटी के लोगों के पास तो अलग अलग टाइप की सुपर नेचुरल पावर्स हुआ करती थी, लेकिन एक दिन गलती से एक नॉर्मल इंसान को वो सारी पावर्स ट्रांसफ़र हो जाती हैं, जिसकी वजह से उसमें विनाशकारी शक्तियाँ आ गई थी। पर इन पावरफुल शक्तियों को डिटेक्ट करते हुए बुरी आत्माएँ आ गई थी और वो तो उस आदमी को जान से मारना चाहती थी। तो अब ये देखना है कि क्या वो नॉर्मल आदमी इतनी बड़ी पावर्स को हैंडल करना सीख पाएगा कड़ी ट्रेनिंग करके, या फिर वो बुरी आत्माएँ और खतरनाक क्रिएचर्स उसे ढूंढकर हमेशा के लिए खत्म कर देंगे। इस बारे में तो बिना टाइम वेस्ट किए पता करना पड़ेगा। कहानी की शुरुआत में हमें बैन नाम का एक लड़का दिखाया जाता है जो अपनी मदर के साथ रेनी सीजन में घूमने आया था। तभी बैन देखता है कि नदी के किनारे एक लड़की अकेले खड़ी है, इसीलिए बैन तुरंत उस लड़की के पास भागा भागा चला जाता है। बैन की मदर भी उसका पीछा करते करते वहाँ पर पहुँच गई थी, पर अब तो अचानक से उस लड़की ने बैन पर हमला करना स्टार्ट कर दिया था। कुछ देर बाद जब बैन अपनी आंखें खोलता है तब उसकी मदर उसे बचाने के लिए बीच में आ गई थी, जिसकी वजह से अब उसकी हालत काफी खराब हो जाती है। दरअसल वो छोटी लड़की एक बहुत ही बुरी आत्मा थी जो इसी तरीके से आते जाते हुए लोगों पर हमला करते रहती थी। इस बात को अब कई साल बीत जाते हैं और अब बेन काफी ज्यादा बड़ा हो चुका था, लेकिन अपने उस बचपन के इंसिडेंट के बाद बेन के पास ये एबिलिटी आ गई थी कि वो अपने आसपास की सभी आत्माओं को देख सकता था। बेन तो उन आत्माओं से बात करके उनके प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश भी करता था। एक दिन जब बेन अपने घर पर आता है तब उसे अपने रूम में एक अजीब तरीके की औरत दिखाई देती है, जिसके हाथ में तो एक बहुत बड़ी तलवार भी थी। दरअसल इस औरत का नाम लिया था और ये एक सोल रीपर थी, यानी कि ये बुरी आत्माओं को पकड़ने का काम किया करती थी। लिया तो ये जानकर एकदम से शॉक हो जाती है कि बेन उसे आखिर कैसे देख पा रहा था, क्योंकि कोई भी नॉर्मल इंसान सोल रीपर्स को देख ही नहीं सकते थे। पर तभी लिया के डिटेक्टर में तेजी से आवाज आने लगती है कि उनके आसपास कोई बहुत ही बुरी आत्मा मौजूद है। बेन तो डर के मारे अपने फैमिली मेंबर्स के पास चला जाता है, पर तभी उसके घर को तोड़ते हुए एक बहुत ही बड़ा हाथ निकलता है और उसने तो बेन की सिस्टर को पकड़ लिया था। बेन तो तुरंत अपनी सिस्टर को बचाने के लिए बाहर आ गया था और तभी वो अपने सामने देखता है एक बहुत ही बड़ा क्रिएचर जिसने उसकी सिस्टर को पकड़ लिया था। बेन तो जैसे ही अपनी सिस्टर को बचाने के लिए उसके पास जाता है तभी उस क्रिएचर ने बेन को मारकर दूर ढकेल दिया था। पर लकीली उस जगह पर लिया आ जाती है और उसने तो अपनी बड़ी तलवार का यूज करके उस बड़े से क्रिएचर पर हमला करना स्टार्ट कर दिया था। बेन अपने सिस्टर को कैसे भी करके छुड़ा लेता है और उसे सेफ जगह पर लेकर चला जाता है। दरअसल ये बड़ा सा क्रिएचर एक बहुत ही बुरी आत्मा है जो बेन के अंदर मौजूद स्पिरिचुअल पावर की वजह से उसकी तरफ अट्रैक्ट हो गया था और अब लिया उस खतरनाक क्रिएचर के साथ फाइट करने लग जाती है। उस बड़े से क्रिएचर ने तो लिया को अपने मुंह से पकड़ लिया था, पर लिया कैसे भी करके उस जगह से आजाद हो जाती है और उस क्रिएचर पर उड़ते हुए उस पर वार करते रहती है। लेकिन वो क्रिएचर भी बेवकूफ नहीं था, उसने तो अब अपने हाथों से लिया को पकड़ लिया था और वो अपने मुंह से बहुत ही तगड़ी लेजर बीम फेंकना स्टार्ट कर देता है। लेकिन लिया ने एक स्पेल पढ़कर वहाँ पे एक बहुत बड़ा ब्लास्ट कर दिया था, जिससे कि वो क्रिएचर दूर जाकर गिर जाता है।
पर इस धमाके में तो लिया को भी काफी चोट आ गई थी और वो भी एक गाड़ी पर जाकर गिर जाती है। बेन तो लिया को चेक करने के लिए वहाँ पर आ गया था। लिया बेन को कहती है कि वो अब काफी घायल हो चुकी है और अब उससे बेन को अपनी सारी स्पिरिचुअल पावर ट्रांसफर करनी पड़ेगी, क्योंकि यही एक तरीका था उस क्रिएचर को खत्म करने का। अब तो वो खतरनाक क्रिएचर पूरी तरीके से रिकवर हो गया था और उन लोगों के ऊपर हमला करने की तैयारी करने लगा था। ये देखकर बेन लिया की बात मान लेता है और अब लिया ने अपनी जादुई तलवार बेन के बॉडी से टच करते हुए अपनी सारी स्पिरिचुअल एनर्जीज बेन के बॉडी में ट्रांसफर कर दी थी। और जब वो क्रिएचर उन पर हमला करने के लिए आ ही रहा था, तभी एक बहुत ही पावरफुल परछाई उसके ऊपर से जाती है, जिसने कि उस क्रिएचर का एक हाथ काट दिया था। और वो परछाई और कोई नहीं बल्कि बेन था, जिसके पास अब लिया की बहुत सारी पावर्स थी। अब बेन तेजी से उस क्रिएचर की तरफ बढ़ने लगता है और अपनी बड़ी सी तलवार का यूज करते हुए उस बड़े क्रिएचर को बीच में से पूरा काट देता है और अब वो क्रिएचर पूरा डिस्ट्रॉय होकर वहाँ से गायब हो गया था। लेकिन अगले ही मोमेंट में बेन अपने कमरे में उठता है और उसे लग रहा था कि ये सारी चीजें एक सपना थी, लेकिन जब वो अपने फैमिली वालों के पास जाता है तब उसके पूरे घर का एक हिस्सा टूट चुका था। अब तो बेन एकदम से कंफ्यूज हो जाता है कि आखिर वो सारी चीजें सच थी या झूठ, लेकिन बेन के फैमिली वालों को तो इस बारे में कुछ भी पता ही नहीं था। और अब बेन को ये कंफर्म हो जाता है कि ये सारी चीजें एक सपना ही थी। इसके बाद बेन अपने स्कूल में चला गया था। बेन तो अपने दोस्तों के साथ नॉर्मली बातें करते रहता है, पर तभी बेन लिया को वहाँ पर देखकर एकदम से शॉक हो गया था। लिया बेन को वहाँ से उठाती है और बेन को किसी को कुछ ना बताने की धमकी देती है। और अब बेन और लिया तो बात करने के लिए स्कूल के छत पर आ गए थे। लिया बताती है कि वो इस दुनिया में नहीं रहती, बल्कि वो एक अलग ही डायमेंशन जिसका नाम सोल सोसाइटी था वहाँ पर रहा करती थी। और जब तक लिया के पास उसकी स्पिरिचुअल एनर्जी नहीं आ जाती तब तक वो अपने डायमेंशन में नहीं जा सकती थी। और वो सारी पावर्स अभी बेन के बॉडी के अंदर थी, इसीलिए लिया बेन को मारकर उसके बॉडी से स्पिरिचुअल पावर बाहर निकालती है और बेन के तलवार से खुद को टच करते हुए पावर ट्रांसफर करना स्टार्ट कर देती है। लेकिन इससे कुछ फर्क नहीं पड़ रहा था। और तब लिया समझ जाती है कि बेन का एनर्जी लेवल काफी ज्यादा कम था और जब तक उसका लेवल लिया के बरोबर नहीं आ जाता तब तक लिया बेन के बॉडी के अंदर से अपनी स्पिरिचुअल पावर निकाल नहीं सकती थी। तो इसीलिए अब लिया बेन को कड़ी ट्रेनिंग करने का एडवाइस देती है, लेकिन बेन तो इन सभी चीजों में पढ़ना ही नहीं चाहता था, इसीलिए वो लिया को कुछ भी जवाब दिए बिना ही वहाँ से चला जाता है। जब बेन अपने घर पर पहुँचता है तब लिया भी उसके बेडरूम में मौजूद थी, क्योंकि उसके पास रहने के लिए कोई जगह ही नहीं थी। बेन तो लिया को यहाँ से चले जाने के लिए कहता है, पर अब वो कहाँ मानने वाली थी। तभी बेन के फादर उसके कमरे में आ जाते हैं क्योंकि उन्हें किसी लड़की की आवाज सुनाई दी थी। पर जब बेन के फादर ड्रॉअर खोलकर देखते हैं तब लिया उस जगह से गायब हो चुकी थी। और अब उसके फादर बेन को वार्न करते हैं कि वो इस घर में किसी भी लड़की को ला नहीं सकता। इसके बाद अगले दिन लिया बेन को उठाती है और उसे ट्रेनिंग देने के लिए प्रिपेयर करते रहती है। बेन तो उन सारी ट्रेनिंग्स में बिल्कुल अच्छा परफॉर्म कर ही नहीं रहा था, क्योंकि उसे ये सारी चीजें करने की आदत ही नहीं थी।
और अब लिया बेन को ठीक से तलवार चलाना सिखाती है, जिसमें कि वो बेन पर लगातार वार करते जा रही थी और बेन तो लिया को बिल्कुल टच भी नहीं कर पा रहा था। अब यहाँ पर हमें दूसरे डायमेंशन की सोल सोसाइटी दिखाई जाती है, जहाँ पर एक लाल बालों वाला सोल रिपर जिसका नाम रेंची था, वो अपने मास्टर काय को लिया के बारे में सब कुछ सच सच बताता है कि वो लोग अब लिया की स्पिरिचुअल पावर्स को डिटेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि लिया ने अपनी सारी पावर्स एक नॉर्मल आदमी के बॉडी में ट्रांसफ़र कर दी थी। मास्टर काय रेंची से लिया को पकड़ कर लाने के लिए कहते हैं, क्योंकि उनकी दुनिया में अर्थ के किसी भी इंसान को अपनी पावर्स देना बहुत ही बड़ा क्राइम था। और अब रेंची अर्थ की तरफ़ निकल जाता है लिया को पकड़ने के लिए। यहाँ पर बेन स्कूल के बाद अपने घर की तरफ़ जाता रहता है, पर तभी उसके सामने रेंची आ गया था, क्योंकि बेन के बॉडी में ही लिया की सारी पावर्स थी। रेंची तो बेन से लिया के बारे में पूछता है कि आखिर वो कहाँ पर है, लेकिन बेन उसे कुछ भी नहीं बताता और शायद से वो समझ गया था कि लिया की जान खतरे में पड़ सकती है, इसीलिए अब रेंची बेन पर लगातार वार करना स्टार्ट कर देता है। लेकिन बेन उससे लड़ाई करने के बजाय वहाँ से भागना ठीक समझता है, पर रेंची जैसे ही बेन का पीछा करने जाता है, तभी पीछे से किसी ने उसके ऊपर बहुत ही पावरफुल एरो से वार कर दिया था और इस मौके का फ़ायदा उठाकर बेन वहाँ से भाग जाता है। वो तो घर पहुंचकर लिया को सारी बातें बता देता है कि एक और सोल रिपर उसे मारने के लिए ढूंढ रहा था, पर लिया बेन की बातों को सुनती ही नहीं और उसे सिर्फ़ ट्रेनिंग करने के लिए कहती है, क्योंकि लिया को पता था कि जब तक बेन ट्रेनिंग करके पावरफुल नहीं हो जाता, तब तक वो अपनी पावर्स बेन से नहीं ले सकती थी और अगर ऐसा नहीं हो पाया तो वो दोनों भी मारे जाएँगे। अगले दिन जब बेन अपने स्कूल में जाता है, तभी उसके सामने इशिडा नाम का एक स्टूडेंट आ गया था। इशिडा बेन से कहता है कि उसे उसकी सोल रिपर्स की पावर्स के बारे में पता है। बेन तो तुरंत उसे चुप कराने के लिए चला गया था। इशिडा ये बताता है कि उसके पास भी कुछ पावर्स हैं और तभी ये रिवील होता है कि इशिडा के पास भी बेन की जैसी ही पावर्स हैं। वो तो बेन को अपनी सारी पावर्स शो करता है। इशिडा तो अपनी शक्तियों का यूज़ करके बहुत ही पावरफुल बो एंड एरो बनाता है और ये देखकर बेन को रियलाइज़ हो गया था कि उस रात को इशिडा ने ही उसकी जान बचाई थी और अब इशिडा बेन को एक फाइट के लिए चैलेंज करने लगता है, जिसमें कि पता चल जाएगा कि उन दोनों में से सबसे पावरफुल सोल रिपर कौन है। लेकिन बेन तो उससे लड़ना ही नहीं चाहता था, पर इशिडा कहाँ मानने वाला था। वो तो बेन के ऊपर लगातार हमला करते रहता है और अब इशिडा ने अपना एक बहुत ही पावरफुल गैजेट निकाला था, जिसे कि वो शहर की तरफ़ फेंक देता है। तभी लिया को अपने आसपास एक बहुत ही पावरफुल स्पिरिट होने का एहसास होता है, इसीलिए वो बेन को झटका मारकर उसके अंदर के सोल रिपर को बाहर निकाल देती है, ताकि वो जाकर उस खतरनाक स्पिरिट से लड़ाई कर सके। यहाँ सिटी में तो वो स्पिरिट एक बहुत ही खतरनाक स्पाइडर में कन्वर्ट हो गई थी, जो कि लगातार सारे लोगों पर हमला करते ही जा रही थी। पर लकीली अब वहाँ बेन पहुँच गया था और वो तो अपनी बड़ी सी तलवार का यूज़ करके उस बड़े से स्पाइडर पर हमला करते रहता है। लेकिन बेन का एक भी वार उस बड़े से स्पाइडर के ऊपर लग ही नहीं रहा था, क्योंकि वो स्पाइडर अपने पैर लगातार हिलाते ही जा रहा था और अगर बेन इसी तरीके से लड़ता रहा तो वो जल्द ही मारा जाएगा। लेकिन अगर मैं बेन की जगह पर होता तो मैं उस बड़े से स्पाइडर के पैरों पर हमला करने के बजाय उसके मेन बॉडी पर हमला करता। इसके लिए मुझे कैसे भी करके स्पाइडर के नीचे जाना होगा और तब वहाँ पहुँचने के बाद उस स्पाइडर को आसानी से मारा जा सकता था। पर अब बैन को तो उस स्पाइडर ने काफी डैमेज दे दिया था और ऐसा लग रहा था कि बैन बच भी नहीं पाएगा। लेकिन तभी उस जगह पर रेंची आ जाता है और उसने मेरी ही टेक्निक का यूज करके स्पाइडर के बॉडी पर हमला कर दिया था, जिससे कि वो दो हिस्सों में बटकर एकदम से मर जाता है। रेंची तो यहाँ पर बैन के स्पिरिचुअल एनर्जी को सेंस करते हुए आ गया था और अब वो बैन को खत्म करने के लिए उसके पास चला जाता है। बैन भी अपनी तलवार की मदद से उससे लड़ाई करता ही रहता है, पर वो रेंची के पावर के सामने कहाँ टिकने वाला था। बैन को काफी मारने के बाद रेंची उसे खत्म करने के लिए आगे बढ़ता रहता है, तभी लिया बैन को बचाने के लिए उसके सामने आ जाती है। रेंची तो समझ ही नहीं पा रहा था कि लिया एक नॉर्मल आदमी को बचाने के लिए अपनी जान खतरे में क्यों डाल रही है। तभी उस जगह पर मास्टर काय भी आ जाते हैं, जो कि लिया के बड़े भाई थे, और अब वो लिया को बताते हैं कि किसी इंसान को अपनी पावर्स देना सबसे बड़ा क्राइम था और अब उसे कैसे भी करके अपनी पावर्स हासिल करनी पड़ेगी, नहीं तो उन लोगों को मजबूरी में बैन को खत्म करना पड़ेगा। लेकिन लिया तो ऐसा नहीं करना चाहती थी, इसीलिए वो मास्टर काय से थोड़ा टाइम मांगती है पावर हासिल करने के लिए। मास्टर काय लिया को फुल मून तक का टाइम देते हैं और तब तक अगर लिया ने बैन से अपनी सारी पावर्स वापस नहीं ली तब उन्हें बैन को खत्म करना पड़ेगा। इसके बाद रेंची और मास्टर काय वहाँ से चले जाते हैं। लिया बैन को उठाकर अपने स्कूल के छत पर लेके आ जाती है और उसके बॉडी पर लगे हुए चोटों को ठीक करने के लिए कुछ जादुई हर्ब्स लगाती है। और अब बेन लिया से पूछ रहा था कि वो आगे क्या कर सकते हैं। इन सारी बातों को अब काफी टाइम बीत जाता है और अब तो लिया पूरी तरीके से समझ गई थी कि बेन का पावर लेवल कभी बढ़ ही नहीं सकता, क्योंकि उसे फाइटिंग करना बिल्कुल आता ही नहीं था। इसीलिए अब लिया मास्टर काय के पास चली जाती है और उसने तो बेन को खत्म करने के बजाय खुद को ही मास्टर काय के हवाले कर दिया था। लेकिन तभी उस जगह पर बेन भी आ जाता है, जिसने लिया को ये सारी चीजें करने से रोक लिया था और अब उसने तो सीधा मास्टर काय को ही चैलेंज कर दिया था कि वो आने वाले टाइम में कड़ी ट्रेनिंग करके बहुत ही अच्छा सोल रीपर बन के दिखाएगा। रेंची तो बेन की बातों से काफी गुस्सा हो चुका था और वो तो उसे मारने के लिए चला गया था, पर मास्टर काय रेंची को रोकते हैं और बेन की इस डील को एक्सेप्ट कर लेते हैं, क्योंकि मास्टर को पहले से ही पता था कि बेन किसी भी क्रिएचर से लड़ नहीं पाएगा। और अब इसके बाद लिया बेन को वापस से ट्रेनिंग देना स्टार्ट कर देती है, लेकिन इस बार बेन सभी चीजों को काफी सीरियसली ले रहा था। वो दिन ब दिन सारी ट्रेनिंग्स में काफी अच्छा होते जा रहा था, क्योंकि अब उसे कैसे भी करके एक अच्छा सोल रीपर बनना था ताकि वो लिया की जान बचा सके। बेन ने तो अपनी अंदर की स्पिरिचुअल पावर को काफी इम्प्रूव कर लिया था, जिससे कि वो बहुत ही कम टाइम में सारी पावर्स को कंट्रोल करना सीख गया था। एक दिन लिया और बेन एक खतरनाक क्रिएचर को ढूंढते ढूंढते जंगल में आ गए थे और अब वो खतरनाक स्पिरिट वाला क्रिएचर एकदम उनके सामने था। इसीलिए लिया ने बेन के अंदर की स्पिरिचुअल एनर्जी को बाहर निकाल दिया था ताकि वो उस खतरनाक क्रिएचर से जाकर फाइट कर सके। बेन तो तुरंत अपनी तलवार का यूज करके उस पर हमला करना स्टार्ट कर देता है, पर तभी बेन को उसके अंदर अपनी माँ दिखाई देती है जो कि सालों पहले मर चुकी थी। और अब ये रिवील होता है कि सालों पहले इसी स्पिरिट ने एक छोटी सी बच्ची का रूप लेकर बेन की माँ को मार डाला था। बेन तो अपनी माँ को देखकर काफी इमोशनल हो जाता है, लेकिन उसे क्या पता था कि ये सारी विजन्स उसे वो क्रिएचर ही दिखा रहा है। और अब उस क्रिएचर ने अपना असली चेहरा दिखा दिया था, जो कि बहुत ही खतरनाक स्पिरिट थी।
और अब बेन तुरंत उसके ऊपर हमला करने चला जाता है। वो दोनों तो लड़ाई करते करते सिटी के बीचों बीच आ गए थे। वो क्रिएचर तो लगातार बेन पर हमला करते जा रहा था, जिससे कि सिटी में चारों ओर तबाही होना स्टार्ट हो जाती है। और अब तो उस क्रिएचर ने ये बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स को गिराकर बेन के ऊपर हमला करना स्टार्ट कर दिया था। बेन तो अपनी ट्रेनिंग में सारी टेक्निक्स का यूज करता है और उस क्रिएचर के वार से लगातार बचते रहता है। पर अब उस क्रिएचर ने बेन की तलवार को पकड़ लिया था और अब ऐसा लग रहा था कि बेन की अब जान चली जाएगी। तभी उसी क्रिएचर के ऊपर किसी ने हमला कर दिया था, जिससे कि बेन वहाँ से आजाद हो जाता है और वो वार इशिदा ने किया था, जो बेन की मदद करने के लिए वहाँ पर आ गया था। इशिदा तो लगातार उस बड़े से क्रिएचर पर एरो मारते ही जा रहा था, जिससे कि उस क्रिएचर को थोड़ा तो डैमेज होता है, पर अब वो धीरे धीरे इशिदा की टेक्निक को समझ गया था, जिसका यूज करके वो उन एरो से बचता जा रहा था। इसी मौके का फायदा उठाकर बेन उस क्रिएचर के नीचे चला जाता है और अपनी तलवार की मदद से उसके बॉडी पर हमला कर देता है। लेकिन इन सारी चीजों ने उस क्रिएचर को काफी ज्यादा गुस्सा दिला दिया था। उस क्रिएचर ने तो अब अपनी सारी स्पिरिचुअल पावर इकट्ठा कर ली थी, जिसकी वजह से उस जगह पर एक बहुत ही बड़ा तूफान आने लगता है। उसकी वजह से इशिडा और बेन को काफी डैमेज हुआ था और अब इशिडा और बेन कहीं दूर जाकर गिर जाते हैं। लेकिन बेन जिस बस में जाकर गिर गया था, उसे तो क्रिएचर ने पूरा का पूरा उठा ही लिया था। वो क्रिएचर तो बस के अंदर से बेन को मारने की कोशिश कर रहा था, लेकिन तभी इशिडा ने उस क्रिएचर के आंख में एरो मार दिया था, जिसकी वजह से उस क्रिएचर ने काफी गुस्सा होकर बस को तो एकदम से डिस्ट्रॉय कर दिया था। लेकिन अब बेन को एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिल गई थी, जिससे कि वो मिस नहीं करना चाहता था। इसीलिए अब बेन अपनी बड़ी सी तलवार लेकर उस क्रिएचर के सर पर वार कर देता है, जिससे कि वो खतरनाक स्पिरिट मर गई थी। लिया बेन को देखने आती है, क्योंकि इस लड़ाई की वजह से बेन काफी ज्यादा घायल हो चुका था, पर बेन तो लिया को देखकर एकदम मुस्कुराता ही रहता है। इशिडा भी वहाँ पर हंसते हुए आ गया था, पर तभी इशिडा को किसी ने पीछे से मार दिया था और वो और कोई नहीं बल्कि रेंची था। वहाँ पर तो मास्टर काय भी आ जाते हैं, जो लिया को एक लास्ट चांस देते हैं ताकि वो सब बेन को मारकर उसके अंदर की स्पिरिचुअल एनर्जीज निकाल सकें। लेकिन लिया मास्टर काई की कोई भी बात मानती ही नहीं और उसके हिसाब से इंसान कभी गलत नहीं हो सकते। लेकिन ये सारी चीजें मास्टर काय के समझ में नहीं आने वाली थी, इसीलिए अब वो रेंची को आदेश देते हैं कि वो बेन और लिया दोनों को ही खत्म कर दे। और अब रेंची ने तो बेन पर लगातार हमला करना स्टार्ट ही कर दिया था। बेन तो सबसे पहले खुद को डिफेंड करने का ट्राई करता है, लेकिन रेंची के सभी वार इतने ज्यादा फास्ट थे ना कि बेन उन्हें देख ही नहीं पा रहा था। और अब रेंची तो बेन को मार मार कर दूर ढकेलते ही जा रहा था। पर अब बेन अपनी ट्रेनिंग को याद करता है, जिसमें कि लिया ने उससे दुश्मन के मूवमेंट को समझने का तरीका बताया था और उसी तरीके का यूज करके बेन अब रेंची पर वार करना स्टार्ट कर देता है। वो तो रेंची को काफी अच्छी टक्कर भी दे दे रहा था, लेकिन रेंची के पास जो स्पिरिचुअल पावर्स थी वो बेन से कहीं ज्यादा थी। और अब रेंची ने सारी पावर्स यूज करके अपनी तलवार को एक बहुत ही पावरफुल वेपन में कन्वर्ट कर दिया था।
जिसका यूज करके वो लगातार बेन पर हमला करते ही जा रहा था। वो वेपन तो कितना भी लंबा हो सकता था और कैसे भी वार कर सकता था। बेन तो उससे बचने की बहुत ज्यादा कोशिश करता है, पर अब रेंची ने बेन को अपनी वेपन से पकड़ लिया था। वो तो बेन को तुरंत एक दूसरी जगह पर फेंक देता है और उसके ऊपर बहुत सारी कार डालकर वहाँ पर एक ब्लास्ट कर देता है। रेंची को लग रहा था कि बेन अब तक मर चुका होगा, लेकिन ये उसकी गलत फहमी थी। बेन को तो काफी डैमेज हुआ था, पर वो अभी भी रेंची से लड़ाई करने के लिए खड़ा हो जाता है। बेन तो अब लगातार रेंची की तरफ बढ़ते ही जा रहा था और अब उसने रेंची के उस वेपन को तोड़ दिया था और उसे काफी दूर ढकेल दिया था। इसका मतलब ये था कि रेंची बेन से हार चुका था, इसलिए अब खुद मास्टर काय बेन से लड़ने चले आते हैं। मास्टर काय इतनी ज्यादा फास्ट थे ना कि वो बेन के वार करने से पहले ही उसके पेट में तेजी से अपनी तलवार मार देते हैं, जिससे कि बेन को बहुत ही ज्यादा चोट लगी थी, पर वो अभी भी मास्टर काय से लड़ने चले आता है। मास्टर तो इस बार भी बेन की तलवार को आसानी से रोक देते हैं और उस पर वार करके उसे गिरा देते हैं, लेकिन बेन तो हार ही नहीं मान रहा था। इसीलिए अब मास्टर काय को काफी ज्यादा गुस्सा आ जाता है, इसीलिए उन्होंने बेन के बॉडी के बीचों बीच वार कर दिया था, जिससे कि कोई भी इंसान बच नहीं सकता था। लेकिन बेन ने अभी भी मास्टर काय को पकड़ लिया था, क्योंकि वो तो सिर्फ लिया को बचाना चाहता था। मास्टर काय अब डिसाइड कर लेते हैं कि वो बेन को जान से मार देंगे, पर तभी लिया उनके बीच आ जाती है और उसने तो बेन को ही मारकर दूर कर दिया था। लिया ने तो बेन को एक नॉर्मल इंसान ही कहा था, जिसकी वजह से अब वो भी मुसीबत में पड़ गई थी। लिया के इस बिहेवियर को देखकर तो बेन चौंक ही गया था। दरअसल लिया ये सारी चीजें इसीलिए कर रही थी ताकि बेन की जान बच सके, और अब उसने बेन की तलवार खुद के बॉडी से टच कर ली थी, जिससे कि वो बेन के अंदर की सारी स्पिरिचुअल पावर्स अपने बॉडी के अंदर ट्रांसफर कर लेती है। और ये सारी चीजें हो भी जाती हैं, क्योंकि अब उन दोनों का पावर लेवल एकदम सेम था। इसके तुरंत बाद बेन अपनी आंखें अपने बेडरूम में खोलता है। उठने के बाद तो उसे लग रहा था कि ये सारी चीजें एक ड्रीम थी। बेन तो अपनी नॉर्मल जिंदगी जीना स्टार्ट कर देता है, पर जब वो अपनी किताबें खोलता है तब उसे वहाँ पर वो वर्ड्स दिखते हैं जिसे कि लिया ने लिखा था। वो देखकर तो बेन थोड़ा सा स्माइल करता है और इसी के साथ हमारी ये स्टोरी यहीं पर खत्म हो गई थी। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो, और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा होगा ना तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि सच में इससे मुझे काफी ज्यादा मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज ढूंढ कर लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सी या।